नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विकी, आप देख रहे हैं Art Balaghat. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम समझेंगे, मेरे पास कोई बहुत स्पेशल टॉपिक नहीं था कि मैं किसी पर्टिकुलर चीज़ को, टॉपिक मेरे पास बहुत सारे हैं कि मैं इस सॉफ्टवेयर को इस मदद से ये चीज़ बनाया जा सकता है, फोटोग्राफी फील्ड में कौन सी चीज़ कितनी बेस्ट और बेहतर और कैसे बनाई जा सकती है, ये चीज़ें मैं समझा सकता हूँ। लेकिन टाइम टाइम पर मेरे माइंड पे जो जो चीज़ें चलती है वो चीज़ें मैं आप लोगों को साझा करता हूँ। साथ ही साथ आप लोगों के जो comment होते हैं, आपके विचार विमर्श जो होते हैं, उन चीज़ों को भी थोड़ा सोचता हूँ कि कैसे काम करना चाहिए और किस टाइप से इसमें काम किया जा सकता है, कौन सी चीज़ें पॉसिबल है। यहाँ पर हम बात करेंगे आज Photoshop CC बाईस दशमलव जीरो दशमलव वन ट्वेंटी ट्वेंटी टू को यूज़ करके देखेंगे और इसका मैकेनिज्म समझेंगे कि कैसे काम कर रहा है और कितना बेहतर है। बहुत एडवांस चीज़ें आई है, लेकिन मेरे लिए सब कुछ वैसा ही है पहले जैसा। पहले जो चीज़ थी वो भी हम जुगाड़ लगा के कर लेते थे, प्रोफेशनल तरीके से नहीं करते थे, लेकिन जुगाड़ तो कर ही लेते थे। बेहतर था, ये भी बेहतर है। अब इस चीज़ को डाउनलोड करने का सबसे पहला मेथड समझ लेते हैं कि कैसे डाउनलोड करेंगे, और दूसरी चीज़ Official Website से कैसे बाय करते हैं, क्या है वो चीज़ बता दूंगा। पायरेसी बिल्कुल ना करें, गलत बात होने के साथ साथ हैकिंग और क्रैकिंग जैसी चीज़ों का शिकार हो सकते हैं आप सभी लोग, इसलिए कभी भी कोई भी चीज़ जेन्युइन यूज़ करिए, क्योंकि मैं इसका शिकार हो चुका हूं। मैं पायरेसी से नहीं हुआ हूं, मेरे साथ हैकिंग हो चुकी है। तो मेरा चैनल हैक हो जाने के बाद मैं क्या किया, कैसे किया, क्या नहीं किया वो तो मैं जानता ही हूँ, बहुत गंभीर दुविधा में था। लेकिन आप लोग पायरेसी ना करें, क्योंकि जो लोग सॉफ्टवेयर पायरेसी बनाते हैं, उसको कॉपी करते हैं, वो लोग कौन सा ग्लिच कहाँ कैसे डालेंगे, किस चीज़ को कैसे यूज़ करेंगे, आपका डेटा ले लेंगे, ये आपको पता भी नहीं पड़ेगा। इसलिए पायरेसी नहीं करना चाहिए। अगर करें भी पायरेसी तो किस टाइप से करें, उसका एक पैटर्न है, एक तरीका है। चीज़ों को ट्रस्टेबल चीज़ कैसे डाउनलोड करनी है, कैसे क्या होता है, ये चीज़ें मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ इन चीज़ों को बिल्कुल भी, क्योंकि मैं मुझे लगता है जब मैं कुछ समय पहले, ऐसा नहीं है कि मैंने यूज़ नहीं किया, मैंने यूज़ किया है कभी ज़माने पहले जब मुझे नहीं समझता था तब मैंने किया भी है, तो उस चीज़ों का भी एक तरीका था। और दूसरी चीज़ें, अभी जब से मैंने नई मशीन खरीदा है तब से मैंने सारी चीज़ें अपडेटेड और लेटेस्ट यूज़ करना जाना है, समझा है कि लेटेस्ट और अपग्रेडेड चीज़ें डालो, ऑफिशियल डालो, ताकि आपके साथ कोई परेशानी ना हो। और अगर परेशानी हो जाती है तो आपको सपोर्ट टीम बिल्कुल 24 आवर आपको सपोर्ट देने तैयार बैठी हो, वैसा यूज़ करो, जेन्युइन चीज़ यूज़ करो। अब बहुत सारा भाषण हो चुका है, बहुत सारे लोगों को नहीं पसंद कि मैं इतनी सारी चीज़ें बताऊं, बाकी पूरी कोशिश करूंगा कि बेहतर से बेहतर चीज़ें आप तक पहुंचा सकूं समय समय पर।
फोटोशॉप गूगल ओपन करेंगे, फोटोशॉप का Official Website ये है Adobe dot com slash I N, यानी इंडिया के लिए बनाया गया है। और यहाँ पर बहुत ही अच्छा डील भी चल रहा है। मैं ये नहीं कहता कि बाय मत करो, कोई पेड प्रमोशन नहीं है, बाय करो, फोटोशॉप ऑफिशियल यूज करो, या फिर जुगाड़ लगा सकते हो तो जुगाड़ भी लगा लेना चाहिए। फ्लैश प्लेयर है यहाँ पर, और ये एडोब ए I R है, ए I R, और एडोब एक्रोबाट रीडर है। तो ये भी चीज़ बहुत काम की है, सारी चीज़ें काम की, लेकिन सारे पेड हैं। इतनी वर्ल्ड वाइड बहुत ही बड़ी कंपनी एडोब कंपनी जो है, बहुत ही प्रीमियम चीज़ों को देती है, आप तक पहुंचाती, तो बाय करना चाहिए, पायरेसी नहीं करनी चाहिए। ये हो गया Official Website, ठीक है। अब यहाँ से हम आ, और भी चीज़ें देख सकते हैं, जैसे यहाँ सपोर्ट टीम है, दुनिया भर की चीज़ें तो बताया है मैंने, लेकिन फिलहाल तो अभी यहाँ पर हम इस चीज़ को समझ लेते हैं कि इसका मैकेनिज्म। फोटोग्राफर में आएंगे जैसे वैसे यहाँ पे, या फोटोशॉप में आएंगे फीचर्स प्रोडक्ट में, तो यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे इलस्ट्रेटर प्रीमियम प्रो, यहाँ से देखेंगे इस वेबसाइट पे, और मैं डायरेक्ट इस वेबसाइट का पेज दे रहा था आपको, ठीक है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये सॉफ्टवेयर आ गया, देखेंगे यहाँ पर प्रीमियम प्रो और फोटोशॉप से कैसी कैसी डिजाइन बनाई जा सकती है, ये चीज़ यहाँ पर शो कराया गया है। तो बहुत ही बढ़िया देखेंगे, वाह, इतना इफेक्टिव और इतना प्रीमियम है कि आप सोचेंगे तो आपको लगेगा कि फोटोशॉप से ये चीज़ की जा सकती है। ये जो वीडियो क्लिप नज़र आ रहा है आपको, ये सब कुछ, यानी ये जो फीमेल है वो दिखाना चाह रही है कि फोटोशॉप से इतनी प्रीमियम चीज़ एक नई दुनिया बनाई जा सकती है। इस बारे में थोड़ा सा इनका विचार है और इनकी थिंकिंग ये कुछ ऐसा बता रही है। तो कुछ इस टाइप से एवोल्यूशन टाइप की चीज़ थोड़ी बताई जा रही है इसमें, जो कि काफ़ी इफेक्टिव है और एक अपने आप में बेहतर है। ये सोच रही है ऐसा कुछ, ये एक एड बता रहा है। बाकी यहाँ से डाउनलोड में या बाय में क्लिक करेंगे, जैसे मैं यहाँ बाय में क्लिक करता हूँ तो देखेंगे कि पेमेंट वगैरह क्या क्या है, मंथली क्या है, ईयरली क्या है, कैसे इसका सब्सक्रिप्शन होता है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर इंडिविजुअल के लिए क्या है, बिजनेस वाले के लिए क्या है, स्टूडेंट के लिए क्या है, स्टूडेंट के सबसे कम है तो ये प्लान भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आप झूठ और गलत चीज़ों का सहारा नहीं लेनी चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। बाकी देखेंगे ये सारी चीज़ें कैसे कैसे काम करती है, मंथली और ईयरली और बहुत सारी चीज़ें इसमें दी हुई है। फिलहाल यहाँ पर देख लेते हैं हम, बैक करके इसको फ्री ट्रायल के बारे में समझ लेते हैं। फ्री ट्रायल में जैसे क्लिक करेंगे वैसे यहाँ पर कुछ बहुत सी चीज़ें आएगी, फोटोग्राफर प्लान और ये वो दुनिया भर का, लेकिन आप ट्रायल में क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और क्या क्या है देखेंगे, इसका स्पेक्स समझ लेंगे। अब आप यहाँ पर, जैसे मैं यहाँ पर गूगल में इसको न्यू टेब में ले लेता हूँ और यहाँ से इसका स्पेक्स समझ लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा आसानी होगी। यहाँ पर स्पेक्स समझ लेते हैं, इसका रिक्वायरमेंट क्या है और ये मैक्सिमम कितना होना चाहिए और क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर अगर आप समझे, एडोब की Official Website से देखना चाहिए, पर ये इंटेल ए एम डी के प्रोसेसर के साथ चौंसठ बीट प्रोसेसर चाहिए चौंसठ बिट ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ, ये टू पॉइंट जीरो का चल जाएगा। फास्टेस्ट प्रोसेसर चाहिए बोल रहे हैं। और विंडोज टेन बहुत जरूरी है। और वर्जन कौन सा चाहिए विंडोज टेन का, ये अठारह सौ नौ और उसके आगे वाला चलेगा। रैम आठ जी बी कम से कम और चाहिए सोलह जी बी, ठीक है। और ग्राफिक्स कार्ड बहुत अनिवार्य है, Photoshop graphics processor GPU and card. अगर आपके जीपीयू माने सीपीयू में अगर ग्राफिक्स कार्ड इनबिल्ड है उसमें कई कई चीज़ों में चल जाता है, लेकिन उसके अलावा एक अलग प्रोसेसर में जीपीयू नहीं है। अगर प्रोसेसर में जीपीयू मतलब प्रोसेसर में ग्राफिक्स कार्ड नहीं है, इनबिल्ड वाला जो आता है वो नहीं है, तो आपको एक्स्ट्रा लगाना जरूरी है। ऐसी चीज़ें हैं। उसके अलावा बहुत सी सारी चीज़ें देखेंगे यहाँ पर, दुनिया भर की वेबसाइट हैं, तो यहाँ देख सकते हैं आप, गूगल करोगे तो आपको पता चल जाएगा। इसको डाउनलोड करने के बाद का प्रोसेस मैं डाउनलोड मेथड नहीं बताऊंगा, यहाँ से आपको इंस्ट्रक्शन फॉलो करके सेवन डेज के हिसाब से चल रहा है ये, इसको ऐसे करते जाओ यूज, वो चल जाएगा। फोटोशॉप ओपन कर लेता हूँ सबसे पहले। यहाँ पर मैं आपको कुछ चीजें बता देता हूँ। सबसे पहले इधर पे आना है, वर्क स्पेस में आना है, यहाँ रीसेट का बटन है, देखेंगे ये रीसेट में क्लिक कर देंगे, ठीक है। इसके आगे में एक और बटन है, new work space, delete work space, तो रीसेट कर लिया हमने। अब यहाँ से आपको दो तीन चीजों को नोटिस करना पड़ेगा। वो क्या है, यहाँ से जैसे ये अगर ओपन कराएंगे, मैंने इंस्टॉल कर लिया है और सब चीज कर लिया है, यहाँ पर कुछ ऐसा पेज आता है, तो आप डायरेक्ट यहाँ से यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो क्रिएट या ओपन, तो मैं यहाँ होम में जाऊंगा फोटोशॉप में, तो ये चीज ऐसे आ जाएगी। सॉफ्टवेयर अब नॉर्मल वे में आपके पास आ चुका है। फोटोशॉप को थोड़ा सा मैंने सेट किया है, यहाँ से क्लिक करेंगे और यहाँ से फोटोग्राफी सिलेक्ट कर लेंगे। तो फोटोग्राफी जब सिलेक्ट करेंगे तो आपको किस किस चीज़ों की जरूरत पड़ती है फोटोग्राफी में, वो वो चीज़ें यहाँ पर आ जाएगा। पेंटिंग और दुनिया ग्राफिक्स एंड वेब डिजाइनिंग में जो जो चीज़ आपको चाहिए वो चीज़ आ जाएगा। ये फोटोग्राफी ठीक है। अब मेरे हिसाब से यहाँ पर एक फ़ोटो ले लेना चाहिए मुझे, ये वाला फ़ोटो ले लेता हूँ, ठीक है। ये फ़ोटो ले लिया मैंने। इसके मैकेनिज्म को अगर आप समझना चाहते हैं तो इस टूल पे सिर्फ क्लिक रखिए, अपने आप इसका मैकेनिज्म आपको बताएगा कि इससे क्या होता है और कैसे काम करता है, ठीक है। अब इसके बाद में इस वाले टूल को देख लिया आपने, मूव टूल के बारे में अगर आपको समझना है तो आप इस पे ले जाके सिर्फ कर्सर रख दीजिए, बस वो खुद बता रहा है कि कैसे काम करता है। ये वीडियो कोई बहुत ज्यादा एजुकेशन वे के लिए नहीं है, मैं इन चीजों को फोटोशॉप के लेटेस्ट सॉफ्टवेयर को एक्सप्लोर करने की कोशिश कर रहा हूँ। बहुत ज्यादा एक्सप्लोर भी नहीं करेंगे, इतनी जरूरत नहीं है भाई। क्यों जरूरत है भाई, जरूरत जहां पड़ेगी वहां कर लेंगे हम, ऐसा थोड़ी है। अगर है भी तो करेंगे, थोड़ा बाद में करेंगे। इतनी ज्यादा भीड़ बढ़ाने की या इतनी ज्यादा गंभीर चिंता करने का कोई विषय नहीं है। इत्मीनान से सोचेंगे इस बारे में। हम थोड़ा अभी इस चीज को समझ लेते हैं कि इसका आसानी से स्टेप बाय स्टेप सीढ़ी चढ़ेंगे तो थोड़ा मजा आएगा, थोड़ा टाइम लगेगा जरूर, लेकिन मजे आएंगे। एक साथ ऊपर कैसे जाया जा सकता है, इम्पॉसिबल जैसा रिस्क भी है उसमें, तो ये ठीक है। उसके बाद इस वाले टूल पे आएंगे तो ये खुद ब खुद बताएगा ये टूल की ये चीज कैसे काम करती है। दूसरे टूल को समझ लेते हैं। इसके बाद वाले टूल में ये, इसमें यहाँ लर्न करना तो आगे समझना पड़ेगा। उसके बाद ये जो है मैजिक वॉन्ड टूल, इसको देखेंगे तो ये नहीं बता रहा है। बाकी क्रॉप टूल को देखेंगे तो ये भी कुछ चीज़ों को एक्सप्लेन कर देता है, यानी जहां तक चीज़ें ज़रूरत की है वहां तक चीज़ों को एक्सप्लेन कर देगा। और भी इस टूल को देख लेंगे आप कि सेम कलर चाहिए या क्या चाहिए, उस टाइप से वहां पर चीज़ों को क्लिक करके बताएगा। ठीक है, पूरा रिव्यू देख लेते हैं क्योंकि मैंने भी नहीं देखा इस सॉफ्टवेयर को, थोड़ा समझूंगा मैं भी कि ये कैसे काम करता है कैसे नहीं करता है। उसके अलावा इस सॉफ्टवेयर में देख लेते हैं ब्रश टूल है कि ये कैसे यूज़ करने का एक तरीका, जो बिगिनर, अ, सीख रहे हैं अभी नए लोग, उनके लिए बहुत ही बढ़िया है, कोई ख़राब चीज़ नहीं है। ठीक है, कि बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं है कि कैसे काम करते हैं या कैसे होगा, ये देखेंगे कितना आसान है ये चीज़ बता रहा है। यहाँ पर बता रहा भी कैसे कैसे चीज़ों को रिमूव कर रहा है, क्या क्या कर रहा है, एक्टिविटी कैसी है, वो सब चीज़ बता रहा है। कितना बेहतर है ये चीज़ देखेंगे। उसके अलावा ये है रिमूव करने के लिए इरेजर टूल, ग्रेडियंट चलाने के लिए कैसे है ये। उसके अलावा इसको समझना, बाकी टूल्स को देख सकते हैं आप, जैसे ये भी ये दिखा दे रहा है ब्लैक करने वाला टूल जो है बर्न टूल, तो ये यहाँ देख लेंगे। टेक्स्ट टूल देख लेते हैं, काफी बढ़िया है। और उसके बाद पेन टूल वन क्लिक में कैसे चलाना है वो देख सकते देखेंगे। ड्रैग एंड ड्रॉप करना होता है कभी भी फोटोशॉप में इन चीज़ों को, ये हो गया। उसके अलावा ये टूल है, इसका भी एक्टिविटी देख लेंगे आप। कई सारी चीज़ जिसको नहीं पता, बेसिक भी नहीं पता, उनके लिए तो बहुत ही अच्छा अपने आप में वरदान है सॉफ्टवेयर। इतना बेहतर चल रहा है सॉफ्टवेयर और इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं कि क्या बताऊँ यार। अब आपको देखेंगे इसमें, इसका भी रिव्यू देख लेते हैं। इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करने का काम आता है। जूम, जूम टूल भी देख लिया आपने। उसके अलावा यहाँ पर मिक्सचर ब्रश टूल है और इतनी सारी चीज़ें और भी यहाँ पर। ठीक है, यहाँ से दुनिया भर की चीज़ें आप देख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ इसको थोड़ा यहाँ से देखेंगे, ये जो टूल्स है इसके अलावा ये सब कुछ है यहाँ पर। जैसे कस्टम शेप टूल है और बहुत सी चीज़ें यहाँ पर जो देखने लायक है और काफ़ी बेहतर भी है, कोई ख़राब नहीं है यहाँ से। मिक्सचर ब्रश टूल इधर पे भी आ जाता है, एडिट करने की ज़रूरत पड़ती नहीं है बहुत ज़्यादा, अगर चाहो तो कर सकते हो, नहीं तो ज़रूरी नहीं है। अब इसको मैं थोड़ा सा एक बार रिसेट कर लेता हूँ, उसके बाद में सारी चीज़ों को और समझते हैं। तो ये चीज़ कैसे काम करती है उस चीज़ को मैं थोड़ा समझाऊंगा आगे। और इधर पे और भी दुनिया भर की चीज़ें दी हुई है, इन चीज़ों को नहीं समझना है मेरे को। अब मैं यहाँ से फिल्टर सेक्शन चेक कर लेता हूँ, यहाँ पे क्या क्या दिया गया है क्या नहीं दिया हुआ है। और उसके अलावा हम वर्जन चेक कर लेंगे, जैसे यहाँ से लेवल वगैरह चेक कर लेंगे, कोई अपडेटेड चीज़ है क्या। अपडेटेड बहुत सी चीज़ें हैं ज़रूर, पर पूरी चीज़ देख नहीं पाया मैं, क्योंकि मैं भी इसको अभी स्टार्ट ही किया हूँ, मेरे को खुद नहीं पता। सिस्टम इन्फॉर्मेशन में जाएंगे और ये फोटोशॉप का वर्जन देख लें, एडोब फोटोशॉप वर्जन 0.1 ये इसका वर्जन है। तो ये लेटेस्ट सॉफ्टवेयर है, चौंसठ बीट में चल रहा है। और ये क्या क्या है, कौन कौन से दुनिया भर की चीज़ें यहाँ दी हुई है, पर ये सब चीज़ें आपको देखना नहीं है। ये प्राइवेसी के खिलाफ है कि बहुत सी चीज़ों को नहीं शो कराना चाहिए, बाकी मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। तो ये सॉफ्टवेयर का मैकेनिज्म कुछ ऐसा है। इसके अलावा आपको दो चीज़ें और बताता हूँ। जैसे इसको हमने कॉपी किए, कंट्रोल जे के साथ ये लेयर बनाया इसको, तो लेयर बनाने के बाद इसको ड्रैग जब करो तो कोई बटन दबाने की जरूरत नहीं है। अगर धोखे से शिफ्ट दबाया तुमने तो ये ड्रैग होने लगता है, देखेंगे ऐसे मूव होता है। उसके अलावा अगर आपने अल्टर दबा दिए तो ये ऐसे पूरे चारों तरफ इधर उधर हो जाएगा, ठीक है। अब अगर इसको ड्रैग करना तो सिंगल क्लिक में हो रहा है, तो बिना शिफ्ट के दबाए हुए, जहां हमको शिफ्ट की जरूरत पड़ती थी वहां शिफ्ट की पड़ ही नहीं रही है। कितना बढ़िया काम है, एक नंबर है अपने आप में। अल्टा दबाओगे तो दोनों तरफ से एक्टिव चलेगा। ये चीज बड़ा पसंद आया मेरे को कि एक ही बटन में दोनों काम होते हैं, और उसके अलावा कोई समस्या की बात नहीं है ये चीज। और इसके अलावा बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो मेरे को इसमें पसंद आई है, मैंने देखा हूँ, बहुत ज्यादा चला के नहीं देखा हूँ, और कोई मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, एडोब कंपनी से ऑफिशियल भेजा गया नहीं हूँ जो यूट्यूब में ये चीज सिखाऊं, मैं कोई वो एक्सपर्ट नहीं हूँ। एडोब कंपनी में भी tutorial आर्टिकल बना के रख दिया गया है, जिसको समझना है समझो, नहीं तो कोई समस्या नहीं है उनको। तो मैं जब तक चीजों को देखूंगा नहीं, एक्सप्लोर करूंगा नहीं, बेहतर नहीं कर पाऊंगा उनको, तब तक आप लोगों को भी नहीं सिखा सकता। सीधी भाषा में बोला जाए तो मैं भी सीखता हूँ, आप लोगों को भी सिखाता हूँ। अगर कोई ऐसा पर्सन हो जो खुद सीख के दूसरों को सिखाता हो तो मुझे भी सिखाओ, मैं चाहता हूँ सीखना। ऐसा नहीं कि मैं सब कुछ आता हूँ, मैं कोई सब कुछ सीख लेने वाला या सब कुछ समझ लेने वाला पर्सन नहीं हूँ। मुझे बहुत सी चीज़ें नहीं आती, मैं सीखते रहता हूँ, समझते रहता हूँ, गलतियाँ भी हो जाती है उनको सुधारता भी हूँ। चीज़ों पे एक्सपेरिमेंट करना इंसान का सबसे बढ़िया चीज़ है कि इंसान सभी चीज़ों को सीखते हुए ही सीखता है, सब कोई सीख के नहीं आ जाता। तो इसको मैं सीखूंगा, समझूंगा इस सॉफ्टवेयर को, इसके मैकेनिज्म को समझने थोड़ा टाइम लगेगा। मुझे उम्मीद है कि आज का tutorial आपको पसंद आया होगा। बहुत लंबा है, ये सिर्फ भाषण है ऐसा सभी लोगों को लगेगा, लेकिन अगर किसी अच्छे सॉफ्टवेयर में किसी अच्छे वर्क को करना है तो उसकी बेस से, उसके नींव से चीज़ों को समझना, सीखना बहुत ही जरूरी है। अगर हम किसी ऊंचाई पे जाना है तो नीचे से ही आपको सीढ़ी चढ़ के छत पे जाना पड़ेगा, सीधे छत पे जाओगे तो मजा नहीं आएगा, ठीक बात नहीं लगेगी वो। अगर कोई चीज़ हासिल करनी है तो बेसिक वे से हासिल करोगे तो ही उसका आगे एडवांस लेवल पे बहुत आसानी जाएगी आपको। और सीधे एडवांस पे चले जाओगे, बेसिक बनेगा ही नहीं, तो फिर बहुत सी चीज़ों में समस्या आने वाली है। तो ये चीज़ें थी, आज इसको हमने समझ लिए। download कैसे करना है, एडोब का ऑफिशियल लिंक आपको गूगल करोगे तो मिल जाएगा, फर्स्ट नंबर पे आता है एडोब photoshop CC 2020 लेटेस्ट लिखोगे तो आपको गूगल का number one Adobe dot com dot in में भी जा सकते हैं वहाँ पर, तो वो मिल जाएगा आपको। तो बस आज के वीडियो में सिर्फ यही चीज़ थी। कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा है मेरे पास में, लेकिन मैं आज इस चीज़ को कवर क्यों कर रहा हूँ ये भी बात है, तो ज़रूरी है मेरे नज़रिए से ये चीज़ ज़रूरी है। तो यहाँ कोई गलत चीज़ें मेरा मोटिव नहीं था कि प्रमोट करूँ किसी प्रकार की चीज़ों को, लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं, पर अगर बहुत से लोगों को समस्या जाती है लेटेस्ट सॉफ्टवेयर में, तो अगर आप ओल्ड सॉफ्टवेयर चलाते हैं उसके फिल्टर्स चाहिए Photoshop CC 14.2 वर्जन के पहले तक के, के सी एस थ्री सेवन पॉइंट जीरो ये सब फिल्टर्स चाहिए तो आपको तुरंत इंस्टाग्राम पे आओ, चीप प्राइस में आपको अवेलेबल करा दूंगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब बहुत से लोगों ने नहीं किए, 98% लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किए। तो वीडियो अगर आपको पसंद आती है, आपको मेरा काम अच्छा लगता है, तो आपसे विनम्रतापूर्वक निवेदन है कि आप सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू, धन्यवाद, जय भीम।